Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. तो हमने आपके लिए जो स्पेशल सीरीज स्टार्ट की है biology HSC board 2024 एंड 2025 के एस्पिरेंट्स के लिए board exam PYQs and very important questions, इस सीरीज का आज मैं सेकेंड वीडियो लेकर आई हूँ। आज के सेशन में हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 2 का कितना वेटेज है, उसमें पीवाईक्यूज में कैसे टाइप के क्वेश्चन आए हैं और अब आपको इस साल कौन से क्वेश्चंस पढ़कर जाने चाहिए जो 2025 यानी आपके बोर्ड एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। So without wasting our time let us see year 2022 का पेपर। हम कंपेयर करेंगे कि एक्सरसाइज में से कितना क्वेश्चन आता है और इंटेक्स्ट कितना क्वेश्चन आता है और टोटल वेटेज कितना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो टेस्ट ट्यूब बेबी टेक्निक, ये वाला जो क्वेश्चन है this is for 1 marks. क्या ये क्वेश्चन एक्सरसाइज में से है? Let us सी हमारा एमसीक्यू वाला जो पार्ट है, this question is from exercise. Yes, तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि ये वाला जो अपना क्वेश्चन है this is from exercise. Okay, next, identify the trophoblast cells which are in contact with embryonal knob. ये अपने इसका आंसर सेल्स ऑफ रॉबर है बाय the way, but ये आंसर इन टेक्स्ट है, it is not from exercise. Okay, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ऐसा होता है मैम टेक्स्ट बुक का पढ़ के जाओ तो एग्जाम में आता नहीं है और टेक्स्ट बुक के बीच में से कितना पढ़ेंगे, इतना सारा थियोरी है। तो आपका मैं प्रॉब्लम सॉल्व कर रही हूँ, आपको मैं बता रही हूँ कि एक्सरसाइज पढ़ के भी बच्चे पास हो सकते हैं अच्छा मार्क्स लाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो डायग्राम है इसका आपको लेबल करने के लिए बोला गया है, identify ABCD in the given diagram of human reproductive system. अभी ये अपना मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, देखते हैं हम एक्सरसाइज में मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम वाला क्वेश्चन है कि नहीं है। ये देखो, explain following parts of male reproductive system. अगर आप एक्सरसाइज का ये आंसर पढ़ के जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपको सारे डायग्राम और लेबल्स इजीली आप सॉल्व कर पाओगे। तो मैं ऐसा डिक्लेयर कर सकती हूँ, ये तो एक्चुअली टेक्स्ट बुक के अंदर कैन you recall वाला टेबल भी है और एक्सरसाइज में आपको इसका थियोरी क्वेश्चन भी दिया गया है, तो इसको भी हम बोल सकते हैं कि ये हमारा एक्सरसाइज का क्वेश्चन है and this is for 2 marks. Describe hormonal control in various phases of menstrual cycle, ये क्वेश्चन अपना 4 मार्क्स के लिए है and this is also from exercise. ये देखो एक्सरसाइज में कहाँ पे दिया गया है हार्मोनल कंट्रोल 2022। ये देखो फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 का फर्स्ट क्वेश्चन ये है जो आपको 4 मार्क्स के लिए दिया गया है। तो अब देखते हैं कि अपना टोटल कितना मार्क्स का वेटेज हो रहा है। ओके, ये देखो this is 1 marks, exercise में से कितने मार्क्स का आया है और आ, इन टेक्स्ट कितने मार्क्स का आया है, ठीक है। Exercise in text, 1 marks exercise, 1 marks in text, 1 1, then 2 marks exercise, 4 marks exercise, so 2 plus 4 यानी कि ये कितने मार्क्स हो गए, 7 मार्क्स प्लस ये 1 मार्क्स, टोटल 8 मार्क्स का चैप्टर है। 7 मार्क्स इजीली एक्सरसाइज में से आप स्कोर कर सकते हो, और एक इंटेक्स्ट क्वेश्चन आ भी गया तो कौन सी बहुत बड़ी बात है। पढ़ाते टाइम तो मैंने ये भी डिटेल में पढ़ाया है। तो this is according to 2022, ठीक है। अब 2023 और 2024 का भी देखेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगी कि अब आपको कौन से क्वेश्चंस करके जाने चाहिए फॉर 2025। लेकिन उससे पहले एक बार मैं आपको फिर से याद दिला दूं, अगर आपने अब तक हमारा प्ले स्टोर, प्ले स्टोर से ऐप, अ, डाउनलोड नहीं किया है तो आप ये सारा फ्री मटेरियल मिस आउट कर रहे हो। जैसे ही आप ऐप डाउनलोड करते हो तो मैसेज करके मत पूछो मैम फ्री मटेरियल कहाँ है। फ्री मटेरियल ऐप के अंदर आपको यहाँ पे जो 3 लाइंस दिखाई देती है उसमें क्लिक करोगे तो आपको सेकंड ऑप्शन आता है फ्री मटेरियल, और उसके अंदर आपको ये सारी चीजें दी हुई होती है। स्पेशली फ्री मटेरियल वाले सेक्शन में आपको ये तीनों साल के बोर्ड पेपर्स मिल जाएंगे Biology के, तो आपके लिए काम और आसान हो जाएगा, ठीक है। चलो आते हैं 2023 के पेपर में, इसके इंटेक्स्ट और एक्सरसाइज दोनों के क्वेश्चंस कंपेयर करेंगे। अब पहला question, which of the following is a hormone releasing contraceptive. चलो देखते हैं ये एक्सरसाइज में है कि नहीं है। 2023 कॉन्ट्रासेप्टिव वाला एमसीक्यू, 2023 वाला एमसीक्यू नहीं है, ठीक है। तो that is from in text, ऐसा हम बोल सकते हैं कि ये क्वेश्चन अपना इन टेक्स्ट का है। This is 1 marks in text. Okay, next, what is spermatogenesis. ये आपके टेक्स्ट बुक में जो एंडिंग एंडिंग में एक्टिविटी शीट दी है उस एक्टिविटी शीट का पार्ट है। अब कुछ बच्चे इसको इन टेक्स्ट कंसिडर करेंगे, कुछ बच्चे इसको एक्सरसाइज से कंसिडर करेंगे। चलो मैं भी इसको इन टेक्स्ट कंसिडर कर लेती हूँ। So this is question number 19 है ना, मतलब 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, उसमें से आपको डेफिनेशन 1 मार्क्स के लिए दिया गया है। Draw and label neat diagram of spermatogenesis, तो ये भी आपका इंटेक्स्ट वाला ही पार्ट है, मतलब टोटल 3 मार्क्स का क्वेश्चन आपको इंटेक्स्ट आया है। Okay, give any 4 significance of fertilization in human, 2023 का क्वेश्चन। चलो देखते हैं एक्सरसाइज में है कि नहीं। <clears throat> फर्टिलाइजेशन, सिग्निफिकेंस ऑफ फर्टिलाइजेशन बोला है ना, ये देखो, ये जो प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन जब आप पढ़ोगे तो इसी में लास्ट में आपको सिग्निफिकेंस भी दिया हुआ होता है। तो ये मैं बोल सकती हूँ कि this is from exercise, yes. तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये अपना एक्सरसाइज से है, 2 marks, this is from exercise. Mention any 2 organs each derived from ectoderm mesoderm, ये अपना इन टेक्स्ट है। So this is for 2 marks. Okay, तो यहाँ पे इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज दो दो मार्क्स का हो गया। तो 2 marks in text, 2 marks exercise, ये प्लस 1 इन टेक्स्ट, ये प्लस 3 इन टेक्स्ट, मतलब यहाँ पे 6 मार्क्स का इन टेक्स्ट आया है, प्लस टू मार्क्स का एक्सरसाइज से आया है, अगेन वेटेज एट मार्क्स हुआ है। अब अगर ऐसा पेपर आया तो भी आप दो मार्क्स का अगर एक्सरसाइज का करके जा रहे हो तो भी आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। और ये जो क्वेश्चन है ये डेफिनेशन वगैरह आपके एक्टिविटी शीट में दिया है, या आप तुक्का मार के भी अगर लिखोगे तो भी आप इजीली स्कोर कर सकते हो, ठीक है। चलो, लेकिन ठीक है, 2023 में इंटेक्स्ट क्वेश्चन ज्यादा आया था, एक्सरसाइज से कम आया था। 2022 में एक्सरसाइज से ज्यादा आया था। अब 2023 का पैटर्न देखते हैं, आ, हाँ 2024 का पैटर्न देखते हैं, मतलब लास्ट ईयर का पैटर्न। इसमें इंटेक्स्ट कितना आया है और एक्सरसाइज कितना आया है, और फिर हम देखेंगे कि कैसा पैटर्न फॉलो हो रहा है। 2022 में एक्सरसाइज से ज्यादा है, 2023 में इंटेक्स्ट क्वेश्चन ज्यादा है। अब देखते हैं 2024 का पैटर्न क्या है। ये वाला जो एमसीक्यू है ये एक्सरसाइज से है, नहीं, this is not from exercise, okay हाँ वो एक्सरसाइज से नहीं है, this is in text, one marks in text, तो यहाँ लिख देते हैं one marks. Then expand the term Z I F T, इसका फुल फॉर्म, ये भी इन टेक्स्ट है, one marks. Distinguish between human sperm and ovum, in text, this is for two marks. Histological structure of testis with well labelled diagram, ये क्वेश्चन अपने एक्सरसाइज का है, मैं आपको दिखा देती हूँ कहाँ पे है ये क्वेश्चन, नहीं तो फिर मेरे ऊपर चढ़ जाएंगे सब बच्चे, मैम क्वेश्चन किधर है, दिखाओ दिखाओ दिखाओ। ये देखो, explain the histological structure of testis, direct four marks के लिए आपको एक्सरसाइज में से पूछा गया है, ठीक है, ओके। तो अभी देखो कैलकुलेट करो, in text in text one two three four, four marks के क्वेश्चन इन टेक्स्ट से आए हैं और एक ही क्वेश्चन एक्सरसाइज से आया है फोर मार्क्स का, एवरेज मिला के एट मार्क्स हो रहा है। तो 2024 में दोनों इक्वल है, इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज दोनों इक्वल है। तो अब 2025 का पैटर्न कैसा हो सकता है? जहां तक मेरा अंदाजा है 2025 में या तो इक्वल आएगा या तो एक्सरसाइज से ज्यादा क्वेश्चंस आएंगे, ऐसा मैं अनुमान लगा रही हूँ, लेकिन उल्टा भी हो सकता है। तो सेफ रहने के लिए हमको एग्जाम में क्या पढ़ के जाना चाहिए? 2025 का पैटर्न अपने को नहीं पता कि आपके बोर्ड एग्जाम्स में कैसा आएगा। So to be on the safer side आपको कौन से कौन से क्वेश्चंस अच्छे से करके जाने चाहिए वो मैं बता देती हूँ। सबसे पहली बात, आपके एक्सरसाइज में जितने भी ऑब्जेक्टिव्स हैं, यानी एमसीक्यू क्वेश्चन, ओके, और वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस, ये कंपलसरी है, क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4। प्लस आप पीवाईक्यूज कर लो तो भी इनफ है, आप सारे पीवाईक्यूज कर लो तो भी इनफ है। और अगर जिनको आउट ऑफ स्कोर करना है, ठीक है, जिन बच्चों ने, क्योंकि ये चैप्टर नंबर 2 है, ये तो आप साल के शुरू से पढ़ रहे हो, ये सब पढ़ के हो गया होगा, आपने ऑब्जेक्टिव्स भी कर लिए हैं, आपने पीवाईक्यूज भी कर लिए हैं। अब लास्ट में आपको सारे ब्रीफ आंसर्स नहीं पढ़ने, उसमें से कुछ दो चार आपको ऑप्शन में छोड़ना है, तो आप ये वाले ब्रीफ आंसर्स करके जा सकते हो। देखो ये क्वेश्चन पीवाईक्यू है, ये क्वेश्चन पीवाईक्यू है, तो आप पीवाईक्यू करोगे तो ये तो ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा।
ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मुझे ऐसा लगता है जहां तक ये वाला क्वेश्चन आने के चांसेस है, ये आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। इसका क्वेश्चन सीईटी में होता है, इसलिए मैंने यहाँ डाला है क्योंकि ये सेल्फ स्टडी है। गोल्स आप एक बार रीड कर लोगे तो आप आराम से लिख सकते हो कि अवेयरनेस प्रोग्राम कैसे फैलाते हैं। हॉर्मोन्स इन पार्चुरेशन, अगर ये क्वेश्चन नहीं आया तो ये आएगा, दोनों में से एक हॉर्मोन्स का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। देन मेल एक्सेसरी ग्लैंड्स, ये हमने फर्स्ट एक्सरसाइज का जो 2022 में पीवाईक्यू पूछा है, ये वो वाला है कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट बताओ। प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन, ये भी पीवाईक्यू है, ये भी पीवाईक्यू है। तो अगर आप सिर्फ पीवाईक्यू सारे ऑब्जेक्टिव्स करके जाते हो तो भी आप easily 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 exam में आठ मार्क्स का अगर ये चैप्टर है तो आप आराम से इसमें से छह मार्क्स स्कोर कर सकते हो। सीधी बात बोल रही हूं मैं, अगर आप अपने एग्जाम में सारे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ चैप्टर टू और तीन साल के पीवाईक्यूज 2022, 2023 एंड 2024, अगर ये सारे क्वेश्चंस आप करके जा सकते हो तो आप आराम से आंख बंद करके आठ में से छह मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ठीक है। So this was for chapter number two. आपके लिए एक बहुत ही स्पेशल सीरीज आने वाला है जिसमें हम पीवाईक्यूज के जो क्वेश्चंस है वो जो टॉपिक से रिलेटेड है उस टॉपिक का एक्सप्लेनेशन लाइव लेक्चर में लेकर आने वाले हैं। पूरा चैप्टर लाइव लेकर आने की जगह पूरे चैप्टर का लाइव लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल है, वन शॉट लेक्चर्स ऑलरेडी हमारे चैनल पे दो साल से अवेलेबल है। इस साल कुछ नया करने वाले हैं, तो जो नया सरप्राइज आपके लिए आने वाला है उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा और चैनल के साथ स्टे ट्यून रहना पड़ेगा ताकि आपका वो सरप्राइज मिस ना हो, क्योंकि वो बोर्ड एग्जाम्स के स्टूडेंट्स के लिए सबसे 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 ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। जिन बच्चों को पीवाईक्यू पढ़ने में डिफिकल्टी हो रही है और उनको सिर्फ उतना ही एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो हम वही सीरीज लेकर आने वाले हैं। उसके बारे में आपको डिटेल में बाद में मैं बताऊंगी। अभी सबसे पहले इस वीडियो को शेयर करो, हमारा ऐप डाउनलोड करो अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया है। आ, अगर किसी को डिटेल लाइव लेक्चर्स अटेंड करने हैं तो वो हमारा MHTCET batch 2.0 ज्वाइन कर सकता है। किसी को पिछले साल के रिकॉर्डेड लेक्चर्स देखने हैं लाइन से तो आप हमारा रिकॉर्डेड वाला बैच परचेस कर सकते हो। और अगर कोई बच्चा MHTCET के सिर्फ मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना चाहता है तो इस पर्टिकुलर कोर्स में हमने 2000 से भी ज्यादा एमसीक्यूज आपको प्रोवाइड किए हैं, तो आप ये मॉक टेस्ट वाला कोर्स परचेस कर सकते हो। ऐसे बहुत सारी चीजें हमारे ऐप पर है, ऐप इंस्टॉल करो, फ्री मटेरियल भी मिलेगा, पेड मटेरियल भी मिलेगा, इट्स अप टू यू। लेकिन इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो क्योंकि यूट्यूब पे जो फ्री मटेरियल आने वाला है वो सबके लिए है। तो वीडियो को शेयर करो, आप चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। और अभी तक पढ़ना चालू नहीं किया तो पढ़ना चालू करो क्योंकि आपके लिए हम जितना हो सके उतना मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं, फिजिक्स में भी, बायो में भी। अब आपको बस बुक खोलना है और पढ़ना है। आपकी लाइफ आसान कैसे करनी है वो हम डिसाइड कर रहे हैं, बट आपको उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। और बच्चों अभी नहीं पढ़ोगे ना तो फिर बाद में रोने के अलावा और कुछ ऑप्शन नहीं बचेगा, क्योंकि याद रखो अभी नहीं तो कभी नहीं। Bye bye.